Registration of digital signature certificate for government tender. दोस्तों, Seth Easy World में आपका स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने देखा था कि sarkari tender वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है। जिन लोगों ने वह वीडियो नहीं देखी है तो कृपया देख लें, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। जो लोग अपने टेंडर खुद भरना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि sarkari tender kaise bhare, तो इसके लिए हम स्टेप बाय स्टेप वीडियो बना रहे हैं, सारा प्रोसेस बता रहे हैं। इसी प्लेलिस्ट के क्रम में आज हम जानेंगे कि sarkari tender portal पर डिजिटल सिग्नेचर कैसे रजिस्टर्ड किया जाता है। सबसे पहले तो हमें ये जान लेना चाहिए कि sarkari tender अपलोड करने के लिए हमारे सिस्टम में क्या-क्या होना चाहिए। टेंडर वेब पोर्टल को रन करने के लिए जिस जिस की भी आवश्यकता है वह सब टेंडर पोर्टल पर ही दिया गया है। यहाँ देखिए, यहाँ एक डाउनलोड ऑप्शन दिया गया है, इसे ओपन कर लीजिए। यहाँ कई सारे सॉफ्टवेयर्स दिए गए हैं, open office suite, AutoCAD, P D F reader, P D F creator, J R I Java और भी बहुत कुछ। लेकिन जनरल टेंडर फिल करने के लिए हमारे पास Microsoft Office, P D F reader, P D F creator, Java जो कि डिजिटल सिग्नेचर रन करने के लिए आवश्यक है, वैलिड डिजिटल सिग्नेचर और इंटरनेट एक्सप्लोरर का कम से कम वर्जन टेन। टेंडर अपलोड करने के लिए हमेशा इंटरनेट एक्सप्लोरर टेन या हायर का ही यूज़ करें। अगर आप विंडोज़ टेन यूज़ कर रहे हैं तो उसमें तो बाय डिफ़ॉल्ट यही होता है, और अगर आप विंडोज़ सेवन यूज़ कर रहे हैं तो ये आपको अपग्रेड करना पड़ेगा, जिसके लिए हमें Windows seven service pack one का इस्तेमाल करना होगा। इसके बाद आप इंटरनेट एक्सप्लोरर अपग्रेड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको दिखा दूं कि मेरे सिस्टम में इस वक्त क्या-क्या है। Canon printer, P D F creator, Google Chrome और कुछ ड्राइवर्स। और हाँ, मैं इंटरनेट एक्सप्लोरर इलेवन का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मैंने इसे पहले ही अपग्रेड कर रखा है। इसके लिए मैंने सबसे पहले इंटरनेट एक्सप्लोरर नाइन इंस्टॉल किया, उसके बाद टेन और फिर इलेवन। इस प्रकार आप भी कर सकते हैं। अगर आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। चलिए अब हम जावा पर चलते हैं। तो ओपन कर लेते हैं अपना इंटरनेट एक्सप्लोरर। गूगल पर लिखेंगे जावा। इसके बाद डाउनलोड जावा पर क्लिक कीजिए।
इसके बाद agree and start free download, यहाँ रन पर क्लिक कर दें और अब इंस्टॉल। यहाँ हमें थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा। अब इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुका है, इसलिए इंतज़ार करना पड़ेगा। देखिए हमारे सिस्टम में java इंस्टॉल हो चुका है। You have successfully installed Java. अब हम फिर से गूगल पर चलेंगे और देखेंगे कि सही वर्जन इंस्टॉल हुआ है या नहीं। यहाँ सर्च करेंगे वेरीफाई java। java की वेबसाइट ओपन होने के बाद वेरीफाई java वर्जन पर क्लिक कर दें। एग्री एंड कंटिन्यू करें और इसे भी रन कर दीजिए। Congratulations, you have the recommended Java installed. इस तरह से java कंप्लीट हो चुकी है। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले वीडियो को लाइक कर दें प्लीज़। अब मेरे पास एक क्लास थ्री के डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट का टोकन है जिसे अब हम इंस्टॉल करने वाले हैं। अपना टोकन मैंने यू एस बी पोर्ट में इंसर्ट कर दिया है। जैसे ही टोकन इंसर्ट करेंगे, टोकन के अंदर इसका ड्राइवर ऑलरेडी रहता है, जिस भी कंपनी का टोकन हो। मेरे पास ई पास कंपनी का है। ड्राइवर अपने आप रन होता है। Auto run dot E X E पर क्लिक करके रन कर देंगे। इंग्लिश और फिर नेक्स्ट, फिर फिर से नेक्स्ट, और यहाँ दो ऑप्शन आ रहे हैं, प्राइवेट सी एस पी और माइक्रोसॉफ्ट सी एस पी। तो माइक्रोसॉफ्ट सी एस पी सिलेक्ट करके इंस्टॉल बटन प्रेस कर देंगे। ध्यान रहे कुछ फाइल्स ये इंटरनेट से लेता है, तो इस दौरान हमें ऑनलाइन रहना चाहिए। यहाँ यह डी एस सी डिवाइस का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने जा रहा है, तो इंस्टॉल पर क्लिक कर दीजिए।
और फिनिश। हमारा डीएससी इंस्टॉल हो चुका है। आइए इसे चेक करते हैं। इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन करके टूल्स के अंदर से इंटरनेट ऑप्शंस ओपन करेंगे और फिर यहाँ कंटेंट और फिर सर्टिफिकेट। यहाँ ये शो कर रहा है कि ये सर्टिफिकेट किसके लिए इशू किया गया है और कब तक वैलिड है। यहाँ एक बार अपने सिस्टम को रीस्टार्ट ज़रूर कर लें ताकि ड्राइवर्स ठीक से वर्क करने लगेंगे। अब हम चलते हैं अपनी टेंडर वेबसाइट पर और अपना डीएससी रजिस्टर करते हैं। टेंडर वेबसाइट पर सबसे पहले अपना ईमेल और कैप्चा डालकर लॉगिन करते हैं। इसके बाद इस नई विंडो में अपना पासवर्ड डालकर कैप्चा फिल करके प्रोसीड कर देंगे। You have not registered with digital signature yet, please click on signing certificate link below. अभी तक आपने अपना डिजिटल सिग्नेचर रजिस्टर नहीं किया है, कृपया साइनिंग सर्टिफिकेट लिंक पर क्लिक करें। जैसे ही साइनिंग सर्टिफिकेट पर क्लिक करेंगे, जावा अपना काम स्टार्ट कर देगा और हमारे सामने हमारा डीएससी आ जाएगा, जहां हम सर्टिफिकेट सिलेक्ट करके ओके प्रेस कर देंगे। नेक्स्ट प्रेस करते ही मैसेज आ जाता है कि डीएससी is enrolled successfully और नेक्स्ट करते ही फाइनल हो जाता है। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि sarkari tender portal पर टेंडर कैसे सर्च करते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। Seth Easy World से मैं हूं सलोनी सेठ। Thank you.